नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप लोगों का हमारे इस चैनल Dhoop Dhunuchi Aarti में। दोस्तों, आप में से कई लोगों ने मुझसे कहा है कि आ, संक्रांति के दिन अगर जो है हम लक्ष्मी नारायण की Dhoop Seva करना चाहते हैं तो वो किस तरीके से करें, किस तरीके से मतलब है कि कैसे Dhoop Seva एक्चुअली करना चाहिए, उसके प्रोसेस क्या है, कहाँ पर धूप रखना चाहिए और किस प्रकार से जो है भगवान की आरती करना चाहिए, उस समय हमें क्या बोलना चाहिए या कहीं क्या नहीं बोलना चाहिए, इस विषय में अगर आप थोड़ा आलोकपात करें तो, तो उसी विषय में जो है आज का हमारा ये वीडियो है। तो दोस्तों, Dhoop Seva अगर आप करना चाहते हैं तो सबसे पहले जो चीज़ ज़रूरी है वो है ये धुनुची। धुनुची आपको लेना ही है। अगर आपके पास अभी के लिए जो है पीतल के धुनुची नहीं है, आप फिर भी जो है Dhoop Seva करना चाहते हैं तो मिट्टी के धुनुची जो है वो आप ले सकते। धुनुची धूपदानी के बिना जो है Dhoop Seva नहीं हो सकती। मिट्टी के आप ले सकते हैं पर उसे एक ही बार किया जा सकता है, यानी कि अगर आपने सुबह जो है उस धूप पात्र में Dhoop Seva कर दिए तो उसके बाद जो है आपको दोपहर के समय दूसरे मिट्टी के धुनुची पात्र में ही Dhoop Seva करना चाहिए। और उसके बाद अगर आप संध्या के समय Dhoop Seva कर रहे हैं तो उस समय भी आपको जो है एक दूसरे मिट्टी के धुनुची पात्र में ही Dhoop Seva करना चाहिए। मैं यहाँ पर धूप देने की मतलब केवल जो धूप निवेदन आप करते हैं वो विषय अलग होता है। धूप जब सुगंध के लिए दिया जाता है तो वो विषय अलग होता है, जब धूप भोग के रूप में दिया जाता है। Dhoop Seva जो होता है वो एक प्रकार से भगवान को Dhoop Naivedyam दिया जा रहा है। तो इसमें जो है दोस्तों आपको हर बार जो है अलग-अलग धुनुची का ही इस्तेमाल करना होगा, क्योंकि मिट्टी के जो पात्र है वो झूठा हो जाता है एक बार इस्तेमाल करने के बाद। कई लोग कहते हैं कि उसे धोकर इस्तेमाल करें या नहीं। कई समय मैं कह देता हूँ कि हाँ, अगर आपके पास ऑप्शन नहीं है तो आप कर सकते हैं एक पक्ष काल तक, जैसे कई लोग करते हैं, पर Dhoop Seva के पात्र जो है वो नहीं किया जा सकता। आप केवल जिसमें आरती कर रहे हैं, मतलब जिस धुनुची में आप आरती कर रहे हैं वो आप धोकर कर सकते हैं। वैसे वो भी नहीं करना चाहिए एक तरह से, पर फिर भी फिर भी जो है उसे धोकर जो है आप उसे आरती के लिए या फिर जो है केवल जो सुगंध आप दे रहे हैं या फिर भगवान के सामने केवल आप धूप करने के लिए धुनुची जला रहे हैं तो उसमें ठीक है, पर मिट्टी के पात्र जो है Dhoop Seva में एक ही बार इस्तेमाल होगा। एक Dhoop Seva के लिए एक ही बार जो है एक ही मिट्टी के धुनुची पात्र इस्तेमाल करना होगा। इसलिए मैं आपको कहता हूँ कि हमेशा जो है आप एक धुनुची खरीद लीजिए पीतल का। और उसमें कई लोग ना परेशान ये हो जाते हैं कि ऐसे जो आ, मैंने इसके ऊपर ऑलरेडी वीडियो बना दिया है, पर फिर भी जो है आप में से कई लोगों को मैं परेशान देखता हूँ उस विषय की कि ये जो भीतर का जो अंश है, ये जो भीतर का अंश है ये काला हो गया है, तो क्या हमें इसे बदलना चाहिए या नहीं? नहीं दोस्तों, इसके लिए आपको बदलने की ज़रूरत नहीं है। हाँ, ये थोड़ा जैसे कि इसे मांझना पड़ता है, इसके कुछ तरीके होते हैं, तो हर दिन के जब हम यूज़ करते हैं तो उसमें थोड़ा ये कालापन आएगा, उसमें समस्या नहीं है दोस्तों, उसमें बिल्कुल भी समस्या नहीं है। ये जो है ना, आप बस धोकर मांज कर रखिए। विषय वो बहुत ज़रूरी है कि वो धोकर मांज कर होना चाहिए। ये जो है जिसमें हम इस्तेमाल कर लोग क्या करते हैं कि इसमें जो, जो होता है, इसमें राख होता है, उसमें ही दोबारा जला देते हैं। वो कभी नहीं, वो कभी मत करिए आप। उसे अच्छे तरीके से आप धो लीजिए, मांज लीजिए, उसके बाद आप इस्तेमाल करिए। इससे जो है ये भीतर का अंश जो है थोड़ा, ये जो कालापन है ये होगा ही दोस्तों। ये जितने आप खरीदेंगे, आप कितने बदलेंगे, तो ये विषय ज़रूरी नहीं है। ये पीतल का धुनुची इसलिए लिया जाता है क्योंकि ये जो है आप धोकर इस्तेमाल कर सकते हैं, तो इसलिए जो है पीतल का धुनुची लेना ही सबसे ज़्यादा सही होता है Dhoop Seva के लिए। अगर आप हर बार जो है मिट्टी के धुनुची दे सकते हैं अलग अलग से तो बात अलग है। तो ये हो गया बेसिक चीज़, क्योंकि इस इस विषय को ना बहुत सारे लोग गलती करते हैं, तो मुझे लगा कि इस विषय को सबसे ज़्यादा क्लियरिटी देना बहुत ज़रूरी है कि पीतल के धुनुची आपको क्यों लेना है और मिट्टी के धुनुची अगर आप इस्तेमाल कर रहे हैं तो आपको एक ही बार इस्तेमाल करना है Dhoop Seva के विषय में। Dhoop Seva के विषय में एक ही धुनुची पात्र में जो है आप बार बार जो है सेवा नहीं कर सकते, वो Dhoop Naivedyam होता है, यानी कि हम भोग चढ़ा रहे हैं। तो ये विषय जो है सबसे पहले अपने दिमाग में जो है बहुत अच्छे तरीके से समझ लीजिए। अब जो है विषय पर आते हैं। और एक बात यहाँ पर कह देते, कई लोगों ने मुझसे कहा है कि क्या हम जब Dhoop Seva कर रहे हैं तो उसमें जो है हमें धुनुची को किसी थाली में रखना चाहिए या नहीं, तो ये आवश्यक नहीं है, यानी कि आपको थाली में ही रखना है ऐसा कोई आवश्यक नहीं है। अगर आप चाहते हैं रखना तो रख सकते हैं, कोई समस्या उसमें नहीं है, पर ऐसे भी रखा जाता है, उसके क्या नियम है मैं वही आपको बता रहा हूँ दोस्तों। Dhoop Seva में हमेशा जब आप धुनुची रखेंगे तो वो हमेशा भगवान के सामने होना चाहिए। शास्त्रोक्त नियम के अनुसार भी जो है भगवान के सामने ही धूप होना चाहिए, या फिर जो है भगवान की बाईं तरफ इस तरह इस तरह जो है वो होना चाहिए। पर Dhoop Seva में हमेशा जो है भगवान के सामने अग्रभागे जो है, जैसे कि नैवेद्य अग्रभागे होता है, Dhoop Seva के समय भी जो है आप देखेंगे शास्त्र में, मैं आपको एक दिन इसके बारे में भी बताऊंगा दोस्तों। नैवेद्य और जो धूप है वो हमेशा अग्रभागे रखा जाता है। धूप के धुएं से जो है भगवान भोग लगाते हैं और नैवेद्य की सुगंध यानी कि भोजन के सुगंध जो ग्रहण करते हैं वो भी सामने से, और धूप के धुएं भी जो है वो सामने से ग्रहण करते हैं, तो इसलिए इसे अग्रभाग में रखना चाहिए। कलश भी रखा है तो कलश के सामने ही उसे रखना चाहिए, यानी कलश तो होगा ही, कलश के एकदम सामने रहना चाहिए ये।
तो इस तरीके से जो है आपको सामने धुनुची पात्र रखना है अगर आप Dhoop Seva कर रहे हैं तो। अब जो विषय आ जाता है कि जब आप Dhoop Seva करेंगे तो उससे पहले जो क्या होता है, जिस जगह पर हम भोग लगाते हैं उस जगह को पहले पोछा वगैरह लगाते हैं ना, तो उसी प्रकार से जो है हम इस तरीके से जल का छिड़काव करेंगे और उसके बाद जो है हम एक त्रिकोण का अंकन करेंगे। त्रिकोण जैसे त्रिभुज होता है ना, बिल्कुल उसी तरीके से आप चाहे तो वो चावल से भी आप कर सकते हैं, पुष्प से भी आप कर सकते हैं। ये एक प्रकार से आसन देना होता है। कई लोग यहाँ पर स्वास्तिक बनाते हैं, तो स्वास्तिक भी अगर आप बनाना चाहते हैं तो कोई समस्या नहीं है, पर त्रिकोण ही जो है वो सही नियम होता है। जो नैवेद्य थाली होता है या फिर जो धूप पात्र होता है, दीप के लिए भी ये नियम लागू होता है वैसे, पर जो है नैवेद्य और धूप के विषय में ये विशेष रूप से होता है। तो इसमें जो है आप ऐसे जल का पहले छिड़काव कर लीजिए, उसके बाद जो है आप अक्षत के साथ जो है यानी चावल से जो है वहाँ पर एक त्रिकोण बना लीजिए, या फिर चावल से जो है आप एक छोटा सा जो है वो स्वास्तिक आप बना लीजिए। अब जो है उसके ऊपर इस प्रकार से जो है वो आपको ऐसे Dhoop Seva के जो जो पात्र हैं उसे आपको रखना है। Dhoop Seva के पात्र आपने रख दिए। अब ये विषय आ सकता है कि आप लोग कहेंगे कि क्या हम लोग पहले से जला कर रखें? नहीं, पहले से जलाकर नहीं रखना है। कई लोग पहले से जलाकर बैठा देते, वो यहाँ पर नहीं होता है। पहले से जलाकर आप आरती की धूप कर सकते हैं, पर Dhoop Seva के धूप जो है वो आपको इसमें कपूर या फिर जो है घी के बाती जो है वो आपको जलाना है। अब जो है नारियल के छिलके जो है या फिर कंडे जिससे भी आप जलाना चाहते हैं वो आपको इसमें देना है। अब जो है आपको इसमें धूप सामग्री दे देना है। अब जो है आपको इसमें जो है घी देना है और गुड़ या मिश्री जो है वो आपको देना है। अब जिस भी चीज़ें देना चाहते हैं, सूखे हुए जो मेवे या ना, नारियल जो है देना चाहते हैं तो वो भी आप इसमें ऐसे दे सकते हैं। मिश्री और गुड़ का प्रयोग विशेष कर करिएगा क्योंकि संक्रांति का मौका है। तो ये आपने दे दिए। अब जो है आपको जो है दोस्तों मन ही मन इस समय जो है आपको आवाज़ नहीं करना है। जब आप Dhoop Seva कर रहे हैं ना तो आपको जो है आवाज़ नहीं करना है। उस समय मन ही मन जो है आप धूप मंत्र को बोल सकते हैं, जैसे कि ई वनस्पति रसो दिव्य गंधाढ्य गंध उत्तम अग्रेय लक्ष्मी नारायणाय धूप हय प्रतिगृहतम। ये कहते हुए जो है आप मन ही मन, ये आपको मन ही मन बोलना होगा, ये आपको आवाज़ करके नहीं बोलना है। कई लोग कहते हैं ना कि आवाज़ नहीं करनी चाहिए, तो आवाज़ नहीं करनी चाहिए का ये मतलब नहीं है कि मन ही मन हम जाप ना करें। हमें मन ही मन जो है सात बार इसे बोलना है। या फिर जो है आप ये भी बोल सकते हैं कि श्री श्री लक्ष्मी नारायण धूप स्वीकार करें, श्री श्री लक्ष्मी नारायण हमारी ये Dhoop Naivedyam स्वीकार करें, श्री श्री लक्ष्मी नारायण ये Dhoop Naivedyam स्वीकार करें।
या फिर Dhoop Seva स्वीकार कर, इस प्रकार से भी आपको सात बार मन ही मन बोलना है। उसके बाद जो है कई लोग जो होते हैं वो ये जो Dhoop Seva हम करते हैं वो घंटी बजाकर दिखाते, तो नहीं, घंटी बजाकर Dhoop Seva की धूप नहीं दिखाया जाएगा। घंटी बजाकर कभी भी जो है आपको Dhoop Seva की धूप नहीं दिखाना है। आपको जो है आपने वो आ, मतलब सात बार आपने ये जाप कर लिए, सात बार या ग्यारह बार आप करिएगा, ये अच्छा रहेगा सबसे। सात बार या फिर ग्यारह बार जो है वो आपको करना है। अब जो है आप इसे जो है ऐसे घुमा दीजिए, इस तरीके से जो है सात बार घुमाइएगा। इस समय आपको बिल्कुल मौन रहना है। और एक बात जो है दोस्तों, इस समय, समय आपके जो श्वास है ना उसे भी, यानी कि हमारे जो उस प्राणवायु है जो कि श्वास है उसे भी जो है आपको इस समय रोक लेना है। इसका कारण क्या है? क्योंकि भगवान जो है ये धूप के सुगंध ग्रहण कर रहे हैं, उस समय वो सुगंध हम ग्रहण हमारे नासिका में बिल्कुल नहीं जाना चाहिए। ये जो है हम भगवान को जब इस तरीके से दिखा रहे हैं तो उस समय नासिका में इसके सुगंध जो है नहीं जाना चाहिए, वो केवल भगवान को ही मिले। इसलिए हमें जो है अपने नासिका को बंद कर लेना है, यानी हम जो है अपने प्राणवायु को जो है वो थोड़े समय के लिए रुक कर रखेंगे। और इस समय इसलिए आपके आसपास जो भी सारे लोग होंगे ना, उन्हें आप थोड़े समय के लिए बाहर जाने को बोल दीजिए, ताकि जो है, या फिर अगर आपके पास बैठे हैं तो उन्हें भी कुछ समय के लिए आप ये प्राणवायु उन्हें जो है रोकने के लिए बोल दीजिए, यानी कि श्वास जो है वो थोड़ा रोक कर रखने के लिए बोल दीजिए जब तक आप इस प्रकार से जो है घुमा रहे हैं। तो सात बार जो है आप घुमा सकते हैं, आप जो है चाहे तो 21 बार भी इस तरीके से घुमा सकते हैं। सात बार या फिर ग्यारह बार ही काफ़ी होता है, आ, मतलब कम से कम आप जो है सात बार अवश्य घुमाइए। अब जो है आप इसे रख दीजिए। अब जो है आपको हस्त प्रक्षालन कर लेना है, यानी कि अपने हाथ जो है वो आपको धो लेना है। धो लेने के बाद जो है दोस्तों, अब आपको भगवान को भी पुनराचमनीय देना है। भगवान को भी हाथ धोने का और हाथ मुंह धोने का जल आपको देना है, आपको पुनराचमनीय प्रदान करना है। आप जो भी आचमन पात्र में आप दे सकते हैं, छोटे से कटोरी में दे सकते हैं, ग्लास में दे सकते हैं, या फिर जो है जो एक कटोरी और चम्मच में भी आप जो है यहाँ पर दे सकते हैं, जो भी आपका मन करे। या फिर कई लोग तो इस तरीके से घुमाकर भी जो है वो ऐसे जल बहा देते हैं, मतलब जल रख छोड़ देते हैं किसी पात्र में, तो उस प्रकार से भी जो है आप पुनराचमनीय ले सकते हैं।
आ, मतलब पुनराचमनीय भगवान को दे सकते हैं। अब जो है इसके बाद जो है आपको धूप दीप से आरती करना है। हाँ दोस्तों, अब जो है आपको धूप दीप से आरती करना है। हर बार अगर आप धूप दीप से आरती नहीं कर पा रहे तो केवल कपूर से भी आरती किया जा सकता है, पर क्योंकि विशेष दिन की पूजा कर रहे हैं आप, तो इसमें जो है आप धूप दीप के आरती करने की ही कोशिश करिएगा। अब जो है आपकी आरती प्रक्रिया समाप्त हो गई, यानी कि आपके जो धुनुची धूप से जो है आपने आरती कर ली, उसके बाद जो है पंचदीपक से आपने आरती कर ली, उसके बाद आपने प्रणिपात कर लिए। अब जो है आपको शंख ध्वनि करना है और शंख ध्वनि करने के बाद जो है आप आचमन पात्र से थोड़ा जल लीजिए या फिर जलपूर्ण शंख अगर आपके पास है थोड़ा सा, तो वो जो है अब आप ऐसे इस तरीके से यहाँ पर थोड़ा छोड़ दीजिए। हाँ दोस्तों, यहाँ पर थोड़ा वो जल जो है आप छोड़ दीजिए। इस प्रकार से तीन बार घुमाकर जो है उसे यहाँ पर थोड़ा सा आप छोड़ दीजिए। इसके बाद जो है आपको इसे उठाकर इस प्रकार से जो है जैसे कि हम लोग लेते हैं, ऐसे हम लोग नहीं लेते, मतलब ऐसे कभी भी नहीं लेना चाहिए। हमेशा अगर किसी और को दे रहे हैं तो इस प्रकार से, पर ये जो आप लेंगे ना इसे इसी प्रकार से आप लीजिए। इसके जो धूप प्रसाद है ये आप अपने सिर पर ले लीजिए और इसके जो राख है, ये इसके धूप के जो राख है उसे भी घी के साथ मिलाकर जो है आप अपने ललाट पर और अपने कंठ में जो है उसे आप धारण करिए। ये भी जो है ना ये प्रसाद ही होता है। तो इस विषय को जो है आप ध्यान रखिएगा। और ये Dhoop Seva के जो भी वस्तु है, यानी कि ये जो सारे राख है ना, इसे कहीं और जगह पर मत फेंकिएगा। यानी कि कई लोग क्या करते हैं, बाहर फेंक कर आते, नहीं, बिल्कुल मत करिएगा। आपके घर में जो भी पेड़ पौधे हैं आप थोड़ा आ, मतलब वहाँ पर मिट्टी में, मिट्टी के साथ जो है मिलाकर आप उस पेड़ पौधे में इसे दबा दे दोस्तों, तो ये सबसे ज़्यादा अच्छा रहता है। या फिर वो राख आप रख सकते हैं, किसी और को भी दे सकते हैं। कई लोग होते हैं ना कि भगवान की विभूति लेना चाहते, तो प्रसाद के तौर पर जो है आप उन्हें भी जो है ये राख दे सकते हैं। ये भी एक प्रकार से प्रसाद ही होता है। वैसे जैसे कि कई मंदिरों के तो विभूति पाने के लिए जो है लोग ऑनलाइन भी आजकल ऑर्डर करते हैं कि विभूति पाने के लिए, तो आप अपने घर पे ही जब अपने भगवान की सेवा करके विभूति बना बन रहा है तो उसका धारण क्यों ना करें। तो इसी प्रकार से जो है आपको Dhoop Seva जो है वो आपको करना है दोस्तों। ये मैंने आपको संक्षिप्त में दिखाया। कई लोग इससे भी ज़्यादा और कुछ भी करते, जैसे कि भोग सेवा के साथ भी इसे किया जा सकता है। कई लोग इसके साथ साथ जो है भगवान को नारियल फल आदि चढ़ाते तो वो भी अगर आप चढ़ाना चाहते हैं तो वो भी चढ़ा सकते हैं। यानी कि केवल जो है दूसरे चीज़ें ना चढ़ाकर Dhoop Seva के साथ केवल आप जो है एक नारियल चढ़ाना चाहते हैं तो वो भी आप चढ़ा सकते हैं दोस्तों। या फिर केवल इस प्रकार से Dhoop Seva कर सकते हैं जिसमें आपको घी और गुड़ का इस्तेमाल अवश्य करना चाहिए और पुनराचमनी वो आपको भगवान को देना ही है। उसके बाद आरती करके जो है आपको फिर जो है इसे शीतल करने के बाद आप जो है ये धूप जो है इसका आप ग्रहण करिए, इसके धुएं जो है वो इसके ताप जो है वो आप ग्रहण करिए, आपके घर के बच्चों को भी दे और इसके राख जो है उसे भी प्रसाद के तौर पर जो है अपने ललाट पर अवश्य धारण करिए दोस्तों। देखिएगा ये करने से ना, Dhoop Seva करने से ना घर पे एक बहुत अच्छी पॉजिटिविटी होती है। और Dhoop Seva के जो राख होते हैं वो अगर आप धारण करते हैं, मतलब अपने ललाट पे प्रतिदिन धारण करते हैं, तो देखिएगा आपके मन के ना कई सारे अशांति जो है, कई सारे समस्या जो है, मतलब मन आपका बहुत शांत रहेगा। ये एक बहुत बड़ी विषय है। तो ये आप करके देखिए, अगर प्रतिदिन कर पाते तो प्रतिदिन बहुत अच्छा है, वरना विशेष दिनों में भी जब आप Dhoop Seva कर रहे हैं तो उसके राख को भी जो है वो आप रख दे और उसे थोड़ा घी के साथ मिलाकर प्रतिदिन घी और चंदन भी आप उसमें थोड़ा मिला सकते हैं। घी और चंदन के साथ मिलाकर प्रतिदिन जो है अपने ललाट पर, अपने खासकर आपके घर पे कोई बच्चे जो है जो पढ़ाई कर रहे हैं और कई बच्चे जो है थोड़ा चंचल होते हैं ना, वैसे बच्चों का स्वभाव चंचल ही होता है, बच्चे चंचल ही थोड़ा अच्छे लगते हैं, पर चंचलता से मेरा मतलब है कि कई बच्चों का जो है पढ़ाई में बिल्कुल मन नहीं लगता है, उसके दूसरे विषयों में मन थोड़ा भटकता रहता है, तो उन्हें जो है आप इसके टीका प्रतिदिन सुबह जो है उठने के बाद, नहाने के बाद इसे लगाइएगा, देखिएगा इससे भी आपको बहुत अच्छा फल मिलेगा। तो इसी तरीके से जो है श्री हरि विष्णु की आप Dhoop Seva करिए और माता रानी के भी आप कर सकते हैं, शंभुनाथ के करना चाहते तो उनके भी कर सकते हैं। ज़्यादातर लोगों ने मुझे विष्णु पूजन के तौर पर Dhoop Seva करने के लिए कहा, दिखाने के लिए कहा था, तो मैंने जो है लक्ष्मी नारायण के फ़ोटो के सामने आपको ये प्रक्रिया बताया है। पर आप अपने इष्ट के साथ, आप अपने देवी देवता जो भी आपके घर में विराजते हैं उनके सामने ही इसी प्रकार से जो है वो आप Dhoop Seva कर सकते हैं दोस्तों। तो Dhoop Seva के ऊपर ये वीडियो आपको कैसा लगा मुझे कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा। अगर ये वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा है तो इसे लाइक और शेयर भी ज़रूर कर दीजिएगा। मिलेंगे आपसे अगले वीडियो में नए जानकारी के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।